Hello students, this is Shubham और आज हम लोग पढ़ रहे हैं अपनी class 10th की Science का चैप्टर electricity. ये चैप्टर थ्योरी और न्यूमेरिकल्स की पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिएगा क्योंकि इसमें हम लोग कुछ न्यूमेरिकल्स भी डिस्कस करने वाले हैं। शुरू करते हैं। तो सबसे पहले जो हमें समझना होगा, हमें समझना होगा आवेश को। आप देख सकते हैं आवेश क्या है, यानी कि चार्ज क्या होता है। तो पहले आप डेफिनेशन समझे कि द्रव्य का वह भौतिक गुण जिसके कारण वह किसी विद्युत चुंबकीय क्षेत्र में उस पर बल का अनुभव करता है उसे हम आवेश कहते हैं। कहने का सेंस यहाँ पे क्या है कि द्रव्य का मतलब यहाँ पे मैटर से है। मैटर हम लोग पढ़ते हैं ऐसी कोई भी चीज जिसमें मास हो और वो जगह घेरे, occupy space and have mass is called matter. कहने का मतलब क्या है कि दुनिया में हर वस्तु का निर्माण, कोई भी चीज़ हो, उसका निर्माण किससे हुआ है? आवेश से हुआ है। ठीक है, आवेश से होता है और हर वस्तु किसी न किसी उस पर बल का अनुभव ज़रूर करती है। ठीक है, चुंबकीय क्षेत्र में बल का अनुभव जरूर करती है। जैसे कि आप हम पढ़ते हैं एक ग्रेविटेशनल फोर्स पढ़ते हैं हम लोग, जिसकी मदद से हम लोग आ, रुके हुए हैं। ठीक है ना, तो आवेश की बात भी वही होती है कि एक बात ध्यान रखना हमेशा कि दुनिया की हर वस्तु का निर्माण किससे हुआ है? आवेश से हुआ है। बात करते हैं यहाँ पे आवेश की एसआई यूनिट। एसआई यूनिट इसकी क्या होती है? कुलाम्ब होती है। इस बात को ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। आगे चलते हैं, आवेश। आवेश होता कितने टाइप्स का है? तो आवेश दो टाइप्स का होता है, एक होता है हमारा पॉजिटिव और एक होता है नेगेटिव। इंपॉर्टेंट नोट पॉइंट यहाँ पे क्या देख रहे हैं आप लोग कि बेंजामिन फ्रैंकलिन ने बताया था कि आवेश जो है हमारा दो टाइप्स का होता है, यानी कि पॉजिटिव और नेगेटिव। ठीक है ना, इस चीज़ को ध्यान रखेंगे। अब अगर इसके क्राइटेरिया के हिसाब से हम चार्ज को बांटें तो आप देख रहे होंगे कि आवेश को मैंने तीन टाइप्स में बांटा है, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन्स में। इलेक्ट्रॉन की अगर हम बात करें तो इलेक्ट्रॉन पे कितना आवेश होता है? 1.6 point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन कुलाम। ठीक है ना, कुलाम क्या है? यूनिट होती है आवेश की। नेगेटिव में चार्ज होता है इलेक्ट्रॉन पे, ध्यान रखिएगा। प्रोटॉन पे सेम चार्ज होता है, इतना ही है, लेकिन किसमें? पॉजिटिव में चार्ज है, ध्यान रखना। कैसा चार्ज है? पॉजिटिव चार्ज है, इस बात को क्लियर करके चलना। ठीक है, यानी दोनों पे ही चार्ज सेम होगा, 1.6 point six into ten की power minus nineteen coulomb, but electron negative में होते हैं जबकि प्रोटॉन पॉजिटिव में होते हैं। तीसरी बात आती है न्यूट्रॉन्स की। न्यूट्रॉन पे कोई चार्ज नहीं होता, ये न्यूट्रल होते हैं। ठीक है ना, इस चीज़ को ध्यान रखना। न्यूट्रॉन पे कोई भी चार्ज नहीं होता। ये कैसे होते हैं? उदासीन होते हैं या नो चार्ज, या आप इसको न्यूट्रल भी बोल सकते हैं। ठीक है ना, आगे चलते हैं। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट लॉ यहाँ पे आता है जब हम लोग चार्ज को पढ़ते हैं, कुलाम लॉ। ठीक है ना, कुलाम्स लॉ इसको हम लोग बोलते हैं। ये क्या है कुलाम्स लॉ, इसको समझ लीजिए। आप देख रहे होंगे यहाँ पे एक डायग्राम दिखाई दे रहा है आपको, दो पॉइंट लिए हुए हैं मैंने, Q1 और Q2, और बीच में इनकी डिस्टेंस को मैंने मान लिया है R मान लिया है। ठीक है ना, तो कुलाम ने क्या बताया था कि आ, कोई भी दो पॉइंट के जो चार्जेस होंगे, जो आवेश होगा, उन पे लगने वाला जो बल होगा, आप देख रहे हैं F प्रोपोर्शनल है किसके, Q1 one into Q two के। F proportional है किसके, Q1 one into Q two के। तो आप देख रहे हैं कि लगने वाला किन्हीं दो बिंदुओं के बीच जो आवेश पे लगने वाला बल है उन दोनों आवेशों के गुणनफल के अनुक्रमानुपाती होगा। ये बात समझ में आ रही होगी, ध्यान से देखिए। F proportional है किसके, Q1 one into Q two के, और उनकी बीच की दूरी के, उनकी बीच की दूरी क्या है, R है, R के व्युत्क्रमानुपाती है वर्ग के। आप देख रहे हैं F जो है, F है हमारा, F क्या है, F हमारा प्रोपोर्शनल है, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है वन अपॉन आर स्क्वायर के, ठीक है ना। अगर इन दोनों को मैं मर्ज करके लिखूंगा तो F proportional आएगा Q1 one into Q two upon में आर स्क्वायर के, ठीक है ना। अब प्रोपोर्शनल का निशान हम कभी भी हटाते हैं तो क्या लगाते हैं वहाँ पे, हम उसकी जगह किसी ना किसी कांस्टेंट का यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे प्रोपोर्शनल का निशान हटा के क्या आ गया है, के आ गया है, ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। के क्या है, एक कांस्टेंट है। अगर यहाँ से आप के की वैल्यू निकालेंगे तो के की वैल्यू क्या निकल के आएगी, के निकालेंगे तो आर अपॉन में है भाई, इधर जाके मल्टीप्लाई में चला जाएगा, तो के बराबर निकल के आएगा F into R square upon में Q one Q to, ठीक है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट लॉ है। तो लॉ हमने क्या पढ़ा है कि किन्हीं दो पॉइंट्स पे लगने वाला जो फोर्स होगा दो चार्जेस पे, तो वो उन दोनों चार्ज के यानी कि दोनों आवेशों के गुणनफल के बराबर होगा और उनकी बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होगा, यानी कि यूनिवर्सली प्रोपोर्शनल होगा डिस्टेंस के और आवेश के प्रोपोर्शनल होगा, ठीक है ना। इस बात को ध्यान रखेंगे। ये यहाँ पे पूरे डेरिवेशन से मैंने दिखाया भी हुआ है इस चीज़ को। तो के बराबर हमारी वैल्यू निकल के आती है क्या, F into R square upon में Q one Q two. के की यूनिट भी हम निकाल सकते हैं। देखिए F क्या है यहाँ पे, फोर्स है, तो फोर्स की यूनिट हम लोग क्लास नाइन्थ में पढ़ते हैं, फोर्स की यूनिट क्या होती है, न्यूटन होती है। और आर मैंने आपको बताया आर क्या है, आर यहाँ पे डिस्टेंस है, तो डिस्टेंस को हम लोग मीटर में ही नापते हैं, ऑब्वियस सी बात है, तो ये मीटर स्क्वायर हो गया। और कूलाम की यूनिट देखिए क्यों क्या है, आवेश है, आवेश है, सॉरी आवेश है, तो आवेश की यूनिट मैंने अभी आपको ऊपर वाली स्लाइड में बताया था, आवेश की यूनिट देख सकते हैं क्या होती है, कूलाम होती है। तो आप यहाँ पे क्या रखेंगे, कूलाम रखेंगे, और Q one into Q two है तो कूलाम इंटू कूलाम क्या हो जाएगा, कूलाम स्क्वायर हो जाएगा। तो के की यूनिट क्या निकल के आती है, newton into metre square upon में कूलाम स्क्वायर, ठीक है। या आप इसको ऐसे लिख सकते हैं न्यूटन मीटर स्क्वायर कूलाम की पावर माइनस टू, क्योंकि आप सी को ऊपर लेके जाएंगे तो पावर माइनस में चली जाएगी, ठीक है ना। इतना कंसेप्ट समझना है, ठीक है। अब चलते हैं आगे, आगे की चीज़ों को समझते हैं। अभी आप देखते हैं कि जब हमने यहाँ पे स्टार्ट किया तो यहाँ पे एक वर्ड आया द्रव्य, या हम किसी भी पदार्थ की बात करते हैं, मैटर की बात करते हैं। अगर हम इलेक्ट्रिसिटी पढ़ रहे हैं तो यहाँ पे हम थ्री टाइप्स ऑफ पदार्थ पढ़ते हैं, यानी कि थ्री टाइप्स ऑफ मैटर या द्रव्य के बारे में बात करते हैं। तो पदार्थ तीन टाइप्स के होते हैं, एक होता है चालक, एक होता है अचालक, और एक आप देख सकते हैं क्या होता है, अर्धचालक होता है।
तो कई किताब में आपको सुचालक भी दे सकता है, चालक को सुचालक भी कहते हैं, अचालक को कुचालक भी कहते हैं, अर्धचालक अर्धचालक ही आपको मिलेगा, ठीक है ना। तो कंफ्यूज नहीं होना है, चालक को सुचालक और अचालक को कुचालक भी कहते हैं। इंग्लिश में नाम फिक्स ही होते हैं, कंडक्टर, इंसुलेटर और सेमी कंडक्टर की हम लोग बात कर रहे हैं, ठीक है ना। तो सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पे कि हमारा कंडक्टर क्या होता है, चालक क्या होता है। देखिए चालक हम सीधे सीधे अगर मैं बात करूं, जिसमें धारा का प्रवाह, यहाँ पे प्रवाह आएगा यहाँ पे, ठीक है ना, जिसमें धारा का प्रवाह होता है, ठीक है, इसको करेक्ट कर लीजिएगा, धारा का प्रवाह होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, चालक बोलते हैं, धारा का प्रवाह। अब धारा का प्रवाह किसमें होता है, आपने देखा होगा कि आप ये सब जानते हैं कि हम जानते हैं कि आयरन में जो है करंट फ्लो होता है, लेकिन जो वुड होती है, जो लकड़ी होती है, उसमें करंट फ्लो नहीं होता। तो एक चीज़ यहाँ पे समझनी होगी, जिसमें करंट फ्लो होगा वो क्या है, वो कंडक्टर है, वो चालक है या सुचालक है। जिसमें करंट फ्लो नहीं होगा वो क्या है, वो इंसुलेटर होता है, यानी कि अचालक होता है। करंट फ्लो होने का कारण होता है कि करंट तभी फ्लो होगा जब इलेक्ट्रॉन फ्लो होते हैं, ठीक है, करंट तभी फ्लो होगा जब इलेक्ट्रॉन फ्लो होते हैं। इस चीज़ को आपको याद रखना है। अगर आप किसी भी चीज़ को पकड़ें, और आपको पत-, पकड़ने की ज़रूरत भी नहीं है, खैर, अगर आप देखेंगे कि किसी भी चीज़ में करंट फ्लो हो रहा है, करंट फ्लो हो रहा है, इसका मतलब समझ जाना कि इलेक्ट्रॉन फ्लो हो रहे हैं, क्योंकि जब तक इलेक्ट्रॉन फ्लो होंगे नहीं जब तक करंट फ्लो होगा नहीं। अगर इस चीज़ को मैं आपको क्लियरली और समझाऊं डीप में, तो कोई भी पदार्थ है या आप कोई भी पदार्थ है, जैसे अगर आप यहाँ पे देख रहे हो अभी वीडियो देखते टाइम आपके पास फ़ोन होगा, आपके पास बुक होगी, आपके पास बहुत सी चीज़ें हो सकती हैं। मान लीजिए फ़ोन का एग्जाम्पल लेते हैं, तो फ़ोन क्या है, फ़ोन के अंदर हमारे इलेक्ट्रॉन भी है, प्रोटॉन भी है और न्यूट्रॉन्स भी हैं। अब फ़र्क क्या होता है कि जो प्रोटॉन होते हैं वो फिक्स होते हैं, ठीक है, वो होते हैं अपनी जगह पे फिक्स, वो अपनी जगह नहीं छोड़ेंगे। प्रोटॉन जहाँ पे स्थित होंगे वो वहीं पे ही स्थिर ही रहेंगे, लेकिन इलेक्ट्रॉन जगह बदलते हैं। इलेक्ट्रॉन क्या करते हैं, जगह बदलते हैं, वो फिक्स नहीं रहते। इलेक्ट्रॉन एक प्रकार से क्या है, हमारे आवारा है, वो एक जगह टिक के बैठेंगे ही नहीं, वो ज़रूर जगह बदलेंगे इलेक्ट्रॉन्स जो होते हैं। लेकिन प्रोटॉन अपने घर में ही रहेगा, बाकी इलेक्ट्रॉन ज़रूर घूमेगा कहीं ना कहीं। तो जिसमें इलेक्ट्रॉन घूमते हैं या इलेक्ट्रॉन फ्लो करते हैं उसको हम लोग कंडक्टर बोलते हैं। जिसमें इलेक्ट्रॉन फ्लो नहीं करते उसको हम लोग क्या बोलते हैं, इंसुलेटर बोलते हैं। ये कंसेप्ट बहुत ही अच्छा और इंपॉर्टेंट पेपर में यहाँ से बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, इसको ध्यान रखिएगा। तो आपको दो ही पॉइंट याद रखने हैं, कंडक्टर जिसमें धारा, धारा यानी कि करंट की बात हो रही है यहाँ पे, धारा यानी कि करंट, जिसमें करंट फ्लो होगा।
करंट कब फ्लो होगा? जब इलेक्ट्रॉन्स फ्लो होंगे, क्योंकि प्रोटॉन फिक्स रहते हैं, proton are fix but electron are free to move, electrons are free to move, electrons free होते हैं, ठीक है ना, वो कहीं पे भी जा सकते हैं, ठीक है ना। तो कंडक्टर जिसमें धारा का प्रवाह होता है। अब कंडक्टर होते कौन से हैं? सभी धातुएं लगभग, कुछ को छोड़ दिया जाए एक्सेप्शन के तौर पे, ठीक है ना, तो उनमें करंट फ्लो नहीं होता। बाकी सभी धातुएं जैसे फेरस हो गया हमारा, सिल्वर हो गया, ठीक है, कॉपर, एल्यूमिनियम आप ले लो, सारों में ही जो है हमारा करंट फ्लो होता है। और एसिड हो गया, बेस हो गया, सॉल्ट यानी कि अम्ल, क्षार, लवण, इनमें भी हमारा करंट फ्लो होता है, ठीक है। अभी हम लोग आगे जब फ्यूज़ पढ़ेंगे तो आप देखेंगे, आपने गांव में देखा होगा कि जब करंट फ्लो नहीं होता है तो अर्थिंग लेने के लिए गांव में लोग उसमें पानी डालते हैं, कुछ लोग नमक का भी इस्तेमाल करते हैं। तो क्या है, कंडक्टर होते हैं क्योंकि ये लोग। इसमें एक पॉइंट इंपॉर्टेंट है, आप देख रखते हैं, मैंने लिख रखा है कि एजी सबसे अच्छा कंडक्टर है। एजी बोले तो सिल्वर, सिल्वर का सिंबल होता है एजी। सिल्वर जो है तो एजी जो है वो सबसे अच्छा कंडक्टर होता है, सबसे अच्छा कंडक्टर होता है इलेक्ट्रिसिटी का, ठीक है। इस बात को पॉइंट है, अच्छा पॉइंट है, इसको याद रखना। केमिस्ट्री पढ़ेंगे हम, वहां पे भी इसको पढ़ने वाले हैं। अब बात करते हैं अचालक की। अचालक मैंने बता दिया जिसमें करंट फ्लो नहीं होगा। करंट किसमें फ्लो नहीं होता? रबर में, वुड में, ठीक है, इन चीज़ों में करंट फ्लो नहीं होता है। अब करंट फ्लो ना होने का कारण याद रखना, क्योंकि उसमें इलेक्ट्रॉन फ्लो नहीं हो रहे हैं, ठीक है, क्योंकि उसमें इलेक्ट्रॉन फ्लो नहीं हो रहे हैं, इस बात को ध्यान रखेंगे। सेमीकंडक्टर क्या होता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट है, अधिकतर ये टिक द करेक्ट में आपको आता है क्वेश्चन। सेमीकंडक्टर या अर्धचालक से रिलेटेड क्वेश्चन हमेशा हमेशा 90% टिक द करेक्ट में ही आता है कि इनमें से कौन सा एक सेमीकंडक्टर है बताओ। सेमीकंडक्टर दोनों की तरह काम करता है, कंडक्टर भी है, इंसुलेटर भी है, ठीक है। और ये इसके एग्जाम्पल क्या है? आ, सिलिकॉन, जर्मेनियम, कार्बन और सेलेनियम, ठीक है। सिलिकॉन, जर्मेनियम ये ज़्यादातर इसमें यूज़ किया जाता है। सोलर लैंप आपकी हो गई, रेडियोज हो गए, सोलर लैंप में अधिकतर ये आर्सेनिक, जर्मेनियम वगैरह यूज़ किए जाते हैं। जो सोलर लैंप हमारी सोलर लाइट लगाई जाती है, ठीक है, उसमें ये लोग अधिकतर, ये लोग कह रहा हूँ, ये चीज़ें अधिकतर यूज़ की जाती हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट और एग्जाम में आने वाला पॉइंट है, सबसे पहला पॉइंट इलेक्ट्रिक करंट यानी कि विद्युत धारा। विद्युत धारा क्या है इसको समझते हैं, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है, ठीक है ना। विद्युत धारा क्या है, पहले डेफिनेशन देखिए। ये डेफिनेशन अच्छे से मैंने लिखी है और इंपॉर्टेंट है, इजी वे में लिखने की कोशिश की है कि किसी विद्युत परिपथ में आवेश के प्रवाह की दर को क्या कहते हैं, इलेक्ट्रिक करंट कहते हैं, विद्युत धारा कहते हैं, या प्रति एकांक समय में प्रवाहित आवेश की दर को विद्युत धारा कहलाती है या विद्युत धारा कहते हैं, ठीक है। कहने का सेंस क्या है कि किसी भी परिपथ में, किसी भी हम अगर हम बात करें किसी भी सर्किट में या किसी में भी, आ, एक सेकंड में जितना चार्ज फ्लो होगा, कितना एक सेकंड में जितना चार्ज फ्लो होगा उसी को हम क्या कहते हैं, इलेक्ट्रिक करंट कहते हैं बच्चे। इस बात को ध्यान रखना। डेफिनेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि दो नंबर में क्वेश्चन आता है आपको, विद्युत धारा क्या है इसका मात्रक बताओ, ठीक है ना, define electric current with unit. तो हमने क्या समझा कि आवेश प्रवाह की दर हो, दर को, यानी कि एक सेकंड में कितना चार्ज फ्लो हो रहा है, कितना चार्ज फ्लो हो रहा है, उसी को हम क्या बोलेंगे, इलेक्ट्रिक करंट बोलेंगे। डेफिनेशन इससे इजी आपको बुक में भी नहीं मिलेगी, ठीक है ना। सेल्फ मेड नोट्स हैं, अच्छे से इसको समझ लेना, इसको नोट भी कर लेना है आपने, ठीक है। तो इलेक्ट्रिक करंट क्या होगा, आवेश प्रवाह की दर। भाई सीधी सी बात है, तो आवेश प्रवाह की दर, दर का मतलब समझते हो, मैं बोलूं कि मैं एक सेकंड में, एक सेकंड में मैंने बोला कि मैं पांच ईंट उठा सकता हूं, तो ये मेरी क्या है, रेट हो गई। एक सेकंड में पांच ईंट फेंक सकता हूं, तो ये रेट हो गई। हालांकि ऐसा है नहीं पॉसिबल, लेकिन ये रेट हो गई। तो उसी तरीके से हम देखते हैं कि आवेश प्रवाह की दर, एक सेकंड में कितना चार्ज फ्लो हो रहा है किसी भी सर्किट में, किसी भी परिपथ में, उसी को हम क्या बोलेंगे, इलेक्ट्रिक करंट बोलते हैं। इसीलिए, और इसको आई से हम लोग डिनोट करते हैं, विद्युत धारा। और फॉर्मूला क्या होता है, आई बराबर क्यू अपॉन टी, जहां पे क्यू क्या है, आवेश है, टी क्या है, समय है। इस बात को ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। आई बराबर क्यू अपॉन में टी। क्यू क्या है, क्यू हमारा यहाँ पे आवेश है, और टी क्या है, समय रहेगा। एसआई यूनिट की बात करते हैं तो अभी हमने पढ़ा, देखो एसआई यूनिट कभी भी देखो रटने की जरूरत पड़ेगी ही नहीं अगर आपको फॉर्मूला याद है। देखो आई बराबर क्यू अपॉन टी, क्यू का मतलब आवेश, आवेश की यूनिट क्या होती है, कुलाम होती है, यानी कि चार्ज की यूनिट कुलाम हो गई, और टाइम को हम लोग सेकंड में नापते हैं, ठीक है। तो इसकी यूनिट क्या हो गई, कुलाम पर सेकंड हो गई। इस बात को ध्यान रखना, कुलाम पर सेकंड मैंने लिख दिया है इंग्लिश हिंदी दोनों में, या कुलाम सेकंड की power minus one, coulomb second inverse भी इसको हम लोग कह सकते हैं। ध्यान से देख लो, तीनों एक ही बातें हैं, coulomb per second, coulomb per second या कुलाम सेकंड इनवर्स। भाई सीधी सी बात है, पावर को नीचे से ऊपर लेके जाएंगे तो पावर माइनस में वन आ गया यहाँ पे। या इसी की स्टैंडर्ड यूनिट क्या होती है, एम्पियर होती है। ये शब्द आप लोगों ने शायद सुन रखा होगा अपने घरों में, ठीक है। करंट की यूनिट क्या होगी, एम्पियर होगी, ये स्टैंडर्ड यूनिट होती है, ठीक है ना। ये क्या होती है, स्टैंडर्ड यूनिट। ये जो एसआई हम लिखते हैं ना यहाँ पे, ये एक बेसिक हमारा होता है। एसआई का मतलब यहाँ पे क्या होता है कि सिस्टम इंटरनेशनल यूनिट, ठीक है, या इंटरनेशनल सिस्टम यूनिट भी बोल सकते हो आप। तो इसकी स्टैंडर्ड यूनिट क्या होती है, एम्पियर। आइंदा आपको हमेशा करंट को किस में नापेंगे, एम्पियर में नापते हैं। अब जिस तरीके से हम लोग लंबाई को नापने के लिए फिट्टे का यूज करते हैं, उसी तरीके से किसी भी चीज़ में कितना करंट फ्लो हो रहा है उसके लिए हम जिस इंस्ट्रूमेंट का यूज़ करते हैं, जिस यंत्र का यूज़ करते हैं, उसको हम लोग बोलते हैं अमीटर, ठीक है। ये क्वेश्चन टिक द करेक्ट में बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं, अच्छे से समझेंगे। उसको क्या बोलेंगे, एमीटर बोलते हैं उसको, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा, उसको एमीटर के नाम से जानते हैं। आप समझना, यूनिट एम्पियर है, लेकिन मेजर करने के लिए, करंट को मेजर करने के लिए जिसका यूज करेंगे वो क्या है, अमीटर है। जैसे हम लोग लंबाई को मीटर में नापते हैं, लेकिन नापने के लिए हम लोग बच्चे स्केल का यूज करते हैं, समझ पा रहे होंगे।
तो यूनिट क्या हो गई, एम्पियर, लेकिन नापेंगे किससे, एमीटर से नापेंगे भाई, हाथ लगा के थोड़ी चेक करेंगे कि किसमें कितना करंट फ्लो हो रहा है। अगर हाथ लगा देंगे तो फिर तो पता ही है भाई सीधे क्या होने वाला है, ठीक है ना। इसीलिए कुछ ऐसे डिवाइस बनाए जाते हैं जिससे हम उसको मेजर कर सकें। तो करंट को मेजर करने के लिए एमीटर बना हुआ है, ठीक है ना। तो सीधे एक बार फिर से इसको रिपीट करते हैं, इंपॉर्टेंट है, दो नंबर में आता है क्वेश्चन, याद रखिएगा कि पर सेकंड जो भी चार्ज फ्लो हो रहा है किसी भी परिपथ में वो क्या है, आवेश है और विद्युत धारा है। आई बराबर क्यू अपॉन टी फॉर्मूला होता है, कुलाम पर सेकंड इसकी यूनिट हो गई और एम्पियर इसकी स्टैंडर्ड यूनिट है, एम्पियर का यूज ज़्यादातर करते हैं हम लोग, ठीक है, और एमीटर से इसको नापते हैं। एक यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये कई बार क्वेश्चन आता है, एक एम्पियर को परिभाषित करो, डिफाइन वन एम्पियर। बोर्ड के क्वेश्चन पेपर उठा के आप देख सकते हो प्रीवियस ईयर के, आपको ये क्वेश्चन ज़रूर मिलेंगे दूसरे हर दूसरे सेट में, ठीक है ना। अब देखो एक एम्पियर कैसे होगा, एक एम्पियर पहले समझते हैं। मेरे को करंट की वैल्यू एक लानी है तो क्या करना पड़ेगा, देखो आई बराबर क्यू अपॉन टी फॉर्मूला मैंने लिया हुआ है, ठीक है। अगर मैं क्यू की जगह भी वन रख दूं और टी की जगह भी वन रख दूं, समझ रहे हैं, यानी क्यू बराबर ले लूं वन कुलाम और टाइम भी क्या ले लूं वन सेकंड, तो यानी वन अपॉन वन क्या निकल के आएगा, I one upon one तो वन ही होगा, यानी आई बराबर कितना निकल के आ गया, वन एम्पियर निकल के आ गया। यानी कि किसी भी परिपथ में यदि एक सेकंड में एक कुलाम आवेश प्रवाहित होगा, यानी per second flow of charge one coulomb ही रहा, तो उसमें सीधी सी बात है करंट कितना निकल के आएगा, करंट वन एम्पियर ही निकल के आएगा। तो सीधी सी डेफिनेशन क्या होती है, यदि किसी परिपथ में प्रति सेकंड, प्रति माने एक, प्रति सेकंड एक कुलाम आवेश प्रवाहित किया जाए तो उस परिपथ में उत्पन्न विद्युत धारा एक एम्पियर होगी, ठीक है ना। सिंपल सी डेफिनेशन है, पेपर में आएगा इसी तरीके से लिख देना, एग्जामिनर अच्छे नंबर देगा, ठीक है। तो कहने का सेंस क्या है, एक सेकंड में प्रवाहित अगर आवेश एक कुलाम है तो धारा कितनी उत्पन्न होगी, एक एम्पियर। आप सीधे सीधे देख सकते हो भाई कि वन अपॉन वन वन निकल के आएगा, यानी अगर करंट टाइम एक सेकंड है और चार्ज भी एक सेकंड फ्लो हो रहा है पर सेकंड में, तो करंट सीधी सी बात है हमारा एक एम्पियर ही होगा। इंपॉर्टेंट रहेगा, ध्यान रखना। ये नोट्स बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हैंडमेड नोट्स हैं, तो अच्छे से इसको समझना है और नोट डाउन करना है, ठीक है ना। आगे चलते हैं, एक यहाँ पे न्यूमेरिकल देखो, ये न्यूमेरिकल पेपर में आया हुआ क्वेश्चन उठाया है मैंने, इसमें पेपर में आया हुआ है भाई, ठीक है। क्वेश्चन क्या है कि यदि किसी परिपथ में 20 सेकंड में चार कुलाम आवेश प्रवाहित होता है तो उस परिपथ में उत्पन्न विद्युत धारा का मान ज्ञात करो। चार सेकंड, देखो न्यूमेरिकल करने का तरीका है, पहले जो जो गिवन है, जो जो दिया हुआ है उसको अलग से लिख लो। जैसे टाइम कितना, टी बराबर बीस सेकंड दिया हुआ है, चार कुलाम आवेश यानी कि चार्ज क्यू की वैल्यू कितने दी है, फोर कुलाम। धारा का मान ज्ञात करो यानी कि करंट निकालना है, आई निकालना है। फॉर्मूला एक ही है करंट निकालने का, आई बराबर क्यू अपॉन में टी। क्यू की वैल्यू रख दी हमने फोर बचे और टी की वैल्यू रख दी ट्वेंटी। फोर वन जा फोर, फोर फाइव जा ट्वेंटी, वन बॉन वन अपॉन में फाइव का मतलब है पॉइंट टू एम्पियर, यानी कि इसका आंसर क्या हो जाएगा, point two ampere. Important numerical है, प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन आया हुआ था इसलिए मैंने वही उठा के समझाया है, ठीक है ना। तो इसको समझेंगे, बहुत ज़्यादा मैथ नहीं है इसीलिए मैं इसमें पेंसिल वगैरह का यूज़ नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। बहुत ज़्यादा इसमें मैथ कोई टिपिकल नहीं है। क्वेश्चन समझ रहे होंगे, क्वेश्चन को ज़रूर एक बार करके देखना, बुक्स में क्वेश्चन होंगे वो भी क्वेश्चन हो जाएंगे आपके। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ये एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट रहेगा, इस पॉइंट को समझो। इस पे न्यूमेरिकल आते हैं, बहुत अच्छे न्यूमेरिकल आपसे पूछे जाएंगे इसी के बेस पे। कह रहा है कि यदि किसी चालक तार में एक एम्पियर धारा प्रवाहित हो रही है तो उसका मीनिंग क्या है कि उस तार में प्रति सेकंड 6.25 इंटू टेन की पावर में लिखा हुआ है, टेन की पावर 18 इलेक्ट्रॉन एक सिरे में प्रविष्ट होंगे तथा इतने ही इलेक्ट्रॉन प्रति सेकंड दूसरे सिरे से बाहर निकलेंगे। देखो इतना बड़ा स्टेटमेंट मैंने बोला, अब इसको हम लोग समझते हैं, समझने की कोशिश करना, ध्यान से सुनना बात को। अभी मैंने आपको बताया कि करंट फ्लो होता है तब जब इलेक्ट्रॉन फ्लो होते हैं। ये पॉइंट कह रहा है कि अगर एक एम्पियर किसी में करंट फ्लो हो रहा है तो उसमें पर सेकंड जो इलेक्ट्रॉन फ्लो होंगे वो भैया होंगे 6.25 इंटू टेन की पावर 18 इलेक्ट्रॉन, ठीक है ना। एक एम्पियर करंट फ्लो कराने के लिए इतने इलेक्ट्रॉन्स की जरूरत होती है। कुल मिला के बात यह है, अगर आपको किसी भी परिपथ में इलेक्ट्रॉन प्रवाहित, एक एम्पियर करंट प्रवाहित करना है, एक एम्पियर, सिर्फ एक एम्पियर, तो उसके लिए नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन आपको कितने लगेंगे, 6.25 इंटू टेन की पावर 18। समझ रहे हो, 18 कितना ज्यादा होगा यहाँ पे, ठीक है। इतने इलेक्ट्रॉन्स की जरूरत पड़ती है, इतने ही इलेक्ट्रॉन अंदर जाएंगे और इतने ही इलेक्ट्रॉन बाहर निकलेंगे, ठीक है। ये पूरा याद रखो ना रखो कहानी, ये वैल्यू जरूर याद रखनी है कि एक एम्पियर करंट में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं। एक एम्पियर बराबर होता है 6.25, इसको नोट कर लो, एक एम्पियर इक्वल टू 6.25 इंटू टेन की पावर 18 इलेक्ट्रॉन पर सेकेंड, ठीक है। इस बात को ध्यान रखना। एक फॉर्मूला यहाँ पे आया हुआ है, Q बराबर एन ई, फॉर्मूला है, इंपॉर्टेंट रहेगा। इस वैल्यू को निकाल के भी देख सकते हैं कि ये वैल्यू आती कैसे है, 6.25 इंटू टेन की पावर 18 कैसे आया, इसको अब देखो बहुत अच्छे से समझना, न्यूमेरिकल आता है पेपर में।
Q बराबर एन ई एक फॉर्मूला होता है। Q बराबर क्या है? Q से चार्ज है, E से इलेक्ट्रॉन है, N से इलेक्ट्रॉन्स की संख्या है। N क्या है? नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन। लिख लेना, कुछ पॉइंट मेरे से शायद मिस हो गया, मैं लिखा नहीं उसमें। तो N क्या है? नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है, ठीक है। N क्या है? नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन, E से इलेक्ट्रॉन है और Q से वही चार्ज है। अगर मैं N बराबर बात करूं तो N बराबर क्या निकलेगा? N बराबर निकलेगा Q अपॉन में E। फॉर्मूला है, देखो भाई N बराबर निकालेंगे तो E इंटू में इधर अपॉन में आ जाएगा। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे मैंने इसको सॉल्व करके दिखाया हुआ है अच्छे से। मैंने यहाँ पे फॉर्मूला लिया N बराबर Q अपॉन में E। मैंने एक कूलाम चार्ज लिया है, इलेक्ट्रॉन कितना होता है 1.6 टेन की पावर 19। अगर याद ना हो तो अभी हमने पढ़ा है ऊपर, ये देखो कहाँ गया, ये रहा, ये आप देख सकते हो नेगेटिव में है, लेकिन न्यूमेरिकल करते समय इसकी वैल्यू पॉजिटिव ही लेते हैं बच्चे, इस बात को ध्यान रखना, ठीक है। इलेक्ट्रॉन पे चार्ज कितना है 1.6 इंटू टेन की पावर 19, दिखाई दे रहा होगा। अब आ जाओ नीचे, ए ये हम लोग पहुंच गए यहाँ पे, कहाँ थे, हाँ ये रहा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लिख भी रखा है मैंने बॉक्स में। तो Q बराबर एक ले लिया, इलेक्ट्रॉन 1.6 point six into ten की power minus nineteen, number of electron निकालने हैं, यानी कि n की वैल्यू निकालनी है। यहाँ पे मैंने वैल्यू पुट कर दी, n बराबर Q upon E। देखो Q की जगह वन रखा है, E की जगह इलेक्ट्रॉन की वैल्यू। अब देखो मैंने कैसे सॉल्व किया है, ध्यान से देख लो, थोड़ा सा मैथ लगानी है इसमें। तो सबसे पहले मैं 10 की पावर माइनस नाइनटीन को ऊपर लेके गया हूँ, यहाँ पे देख लो, और नीचे नेगेटिव में थी तो पावर ऊपर जाके पॉजिटिव में हो गई है। पावर ऊपर कैसी हो गई है, पॉजिटिव में हो गई है, इस बात को समझो। अब नीचे एक पॉइंट था तो पॉइंट हटा के मैंने जीरो लगा दी, 1.6 था, पॉइंट हटाई, ऊपर एक जीरो आ गई, लेकिन यहाँ पे मैंने 100 क्यों लिख रखा है भाई, 10 की पावर 19 थी, एक जीरो मैंने इससे उधार ले ली तो यहाँ पे 10 की पावर 18 बचा, एक जीरो इसके साथ लिख दी, ठीक है। तो 100 इंटू टेन की पावर 18 डिवाइड बाय 16। अब 100 को 16 से डिवाइड करोगे बच्चे तो मैथ में आप लोग पढ़ते हो कि 100 को 16 से डिवाइड करने पर क्या आएगा, 6.25 आएगा। भाई 16 छिक्का छियानवे बचा चार, सोलह दूनी बत्तीस बचा आठ, सोलह पंजे अस्सी, ऐसे ही मुंह जबानी हो जाएगी। इंटू टेन की पावर 18 इलेक्ट्रॉन्स हो गए, ठीक है। तो इस तरीके से ये वैल्यू निकल के आती है। अब इस पे आपको न्यूमेरिकल देखने को मिलता है, या तो यही न्यूमेरिकल आ सकता है कि भाई एक कूलाम चार्ज है और बताओ कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होंगे, तो आपको ये निकाल के दिखाना पड़ेगा, या एक कूलाम की जगह दो कूलाम कर देगा, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन दो कर देगा, ये इस तरीके से पूछता है। हालांकि इसकी हम लोग प्रैक्टिस करेंगे आगे, घबराना नहीं है, फिलहाल इतने को अच्छे से समझना है, ठीक है ना। और वीडियो को लाइक शेयर कर दिया करो, ठीक है, सपोर्ट करोगे तभी हम लोग जल्दी जल्दी से और वीडियोस बनाएंगे, तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दिया करो। तो इस तरीके से six point two five into ten की पावर एटीन इलेक्ट्रॉन्स आता है। अब आगे चलते हैं, ये अगला पॉइंट आता है हमारा, ये है हमारा विद्युत विभव। विद्युत विभव, विद्युत विभवांतर भी कहते हैं, लेकिन इंग्लिश में इलेक्ट्रिक पोटेंशियल ही कहते हैं सिर्फ, ठीक है, सिर्फ इलेक्ट्रिक पोटेंशियल ही कहते हैं। विद्युत विभव या इलेक्ट्रिक पोटेंशियल आप कुछ भी कहते हो, हिंदी में विभवांतर भी कहते हैं, विद्युत विभवांतर। पहले डेफिनेशन सुन लो जो मैंने लिखी है। देखिए डेफिनेशन क्या है कि एकांक धन आवेश को अनंत से विद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु तक ले जाने में जो कार्य करना पड़ता है उसे विद्युत विभव कहते हैं। मैं समझ सकता हूं कि डेफिनेशन थोड़ा सा टफ लग रही होगी आपको यहाँ पे, क्योंकि थोड़ा सा हिंदी में मैंने लिखी है। एकांक धन आवेश को अनंत से विद्युत क्षेत्र के किसी एक बिंदु तक ले जाने में जो कार्य किया जाएगा उसको हम लोग विद्युत विभव कहते हैं। अब इसका क्या मतलब है ये समझना। मान लो कि मेरे को एक बल्ब जलाना है। अब बल्ब ऐसे तो जलेगा नहीं, बल्ब तभी जलेगा भाई जब करंट फ्लो होगा। इस चीज को समझना, सारी चीजें ओरली याद रहेंगी अगर ध्यान से सुनोगे। बल्ब जलाने के लिए मुझे करंट की जरूरत है। अब बल्ब लगा दिया मैंने, और मान लो कि बल्ब तो लगा दिया, लेकिन करंट कैसे फ्लो होगा? करंट फ्लो कराने के लिए मुझे उसमें या तो सेल लगाना पड़ेगा या बैटरी लगानी पड़ेगी। तो सेल लगाने के बाद, सेल को सेल लगाया तो जैसे ही सेल लगाया वैसे ही जो है करंट फ्लो होने लगेगा। और करंट सेल से निकल रहा है, सेल को से करंट को बल्ब तक कोई ना कोई तो लेके जाएगा। तो सेल ऐसा तो नहीं है लगाया और तुरंत जल गया, भाई वहां तक पहुंचने में भी तो टाइम लगता है ना, तार इलेक्ट्रॉन्स पहुंचेंगे तभी जलेगा। तो वहां तक ले जाने में कोई ना कोई काम करता है। तो किया गया जो कार्य होता है वो इसमें हम लोग लेते हैं। डब्ल्यू ये उसी का ही है कि एक जगह से दूसरी जगह तक ले जाने में किया गया कार्य, ठीक है। फॉर्मूला क्या निकल के आता है, वी अपा वी बराबर डब्ल्यू अपॉन में क्यू, यानी जो चार्ज है आवेश को एक जगह से दूसरी जगह तक ले जाने में किया गया कार्य, आवेश को एक जगह से दूसरी जगह तक ले जाने में किया गया कार्य, ये क्या कहलाएगा? विद्युत विभवांतर कहलाएगा। आप ये वाली डेफिनेशन भी लिख सकते हो जो मैं बोल रहा हूं कि आवेश को एक जगह से दूसरी जगह तक ले जाने में किया गया कार्य विद्युत विभवांतर कहलाता है भाई। तो वी बराबर W अपॉन में Q, W क्या है? कार्य है, Q क्या है? हमारा चार्ज है, यानी कि आवेश है। फिर से इसकी यूनिट की बात करते हैं। डेफिनेशन ये भी करंट की और विभवांतर डेफिनेशन आती है, हंड्रेड परसेंट आती आती है पेपर में, तो आप दोनों डेफिनेशन याद कर सकते हो, मैंने बोल दी है वो भी और जो मैंने लिखी हुई है वो भी, ठीक है। तो एसआई यूनिट देखो, we ninth class में लोग पढ़ते हैं, वर्क की यूनिट क्या होती है? जूल होती है, तो वर्क की जगह जूल लिख दिया भाई। कुलाम किसकी यूनिट होती है? चार्ज यूनिट कुलाम होती है, तो इसकी यूनिट है जूल पर कुलाम या जूल कुलाम की पावर माइनस वन, या इसकी स्टैंडर्ड यूनिट होती है क्या? वोल्ट।
यानी कि इलेक्ट्रिक पोटेंशियल की यूनिट क्या होगी, वोल्ट होगी। यूनिट याद रखना बहुत ज़रूरी है क्योंकि इसमें टिक द करेक्ट में भी आता है, आपको क्वेश्चंस में भी आता है ये, तो इसको याद रखना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा स्टूडेंट्स, तो इसको अच्छे से समझ लेना, ठीक है। तो ये हो गया, इसकी यूनिट क्या होगी, वोल्ट होगी, इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है ना। समझ में आ रही होगी बात, एक बार फिर से समझेंगे इसको। मैंने क्या बोला, मैंने अभी बताया करंट क्या होता है, एक सेकंड में कितना चार्ज फ्लो हो रहा है। अब भाई चार्ज अपने आप थोड़ी जाएगा, चार्ज को वहां तक पहुंचाना पड़ेगा, और पहुंचाने का काम करने के लिए हमें लगानी पड़ती है उसमें बैटरी, बैटरी या सेल लगाना पड़ता है, बैटरी या सेल का इस्तेमाल करते हैं। तो उसके माध्यम से भाई सीधे सेल लगाया, जैसे हम लोगों के, हम लोगों को चलना है तो हमें किसकी ज़रूरत पड़ेगी, हमें खाने की ज़रूरत पड़ेगी, फूड की ज़रूरत पड़ेगी, एनर्जी देगा तभी तो हम काम कर पाएंगे। तो इसी तरीके से बल्ब को जलाने के लिए भी हमें एनर्जी की ज़रूरत है, और वो एनर्जी है करंट, और वो करंट ऐसे चलता फिरता नहीं मिलेगा, वो मिलेगा उसे बैटरी से। बैटरी लगाते मानी करंट वहां तक पहुंचेगा, और पहुंचने में कुछ काम तो लगेगा ना, तो V बराबर W अपॉन में Q, यानी कि आवेश को एक जगह से दूसरी जगह तक ले जाने में किया गया कार्य ही क्या कहलाता है, विद्युत विभवांतर या विद्युत विभव कहलाता है, ठीक है। SI unit joule coulomb inverse या वोल्ट। जिस तरीके से हम लोग करंट को किस में नापते थे, करंट को मेजर करने के लिए हम लोग यूज करते हैं अमीटर, उसी तरीके से वोल्टेज यानी कि विभवांतर को यूज कर, मेजर करने के लिए हम लोग यूज करते हैं वोल्ट मीटर। देखो याद रखना कितना ईजी है, यूनिट क्या है वोल्ट, और नापते किस में है, वोल्ट मीटर से, वोल्टामीटर याद रखना, ठीक है, इंपॉर्टेंट रहेगा। एम्पियर एमीटर, वोल्ट वोल्ट मीटर, ठीक है, इंपॉर्टेंट रहेगा। अब यहाँ पे अगर आप देख रहे हो तो ये मैंने नीचे लास्ट पॉइंट हमारा देखो यहाँ पे, ये इसको थोड़ा सा जूम कर देते हैं ताकि और अच्छे से दिखाई दे आपको। मैंने एक तरफ लिखा हुआ है सेल, एक तरफ लिखा हुआ है बैटरी, दोनों के सिंबल बनाए हुए हैं। ये सिंबल है, आगे इसको हम लोग पढ़ेंगे इस चैप्टर में। बल्ब का सिंबल होता है, स्विच का सिंबल होता है, ऑफ ऑन स्विच कैसे होते हैं उनका सिंबल होता है, रेसिस्टेंस का सिंबल होता है। तो यहाँ पर एक तरफ सेल है, एक तरफ बैटरी है। अब दोनों में अंतर क्या है ये समझ लो, क्योंकि मैंने अभी विभवांतर की डेफिनेशन में सेल और बैटरी का नाम बहुत बार यूज किया, इसलिए मैंने इसको समझाना देना चाहिए यहाँ पे। तो आप देख सकते हो कि सेल किसे कहते हैं। सबसे पहले तो समझना आ, सेल क्या होता है। सेल जो केमिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिक एनर्जी में कन्वर्ट करे, यानी कि रासायनिक ऊर्जा को किसमें, विद्युत ऊर्जा में बदले। रासायनिक ऊर्जा, भाई सेल के अंदर एक केमिकल होता है जिसको हम लोग बोलते हैं H two S O four, यानी कि हाइड्रोजन सल्फेट या sulphuric acid, king of acid भी बोलते हैं। ये मैंने पढ़ाया भी हो, केमिस्ट्री में भी हम लोग पढ़ते हैं, H two S O four पीछा नहीं छोड़ेगा जब तक Science है। तो सेल के अंदर आप हमेशा देखोगे एक पाउडर सा भरा होता है, केमिकल होता है, तो केमिकल एनर्जी को किसमें चेंज करता है, इलेक्ट्रिक एनर्जी में चेंज करता है, तो उसको सेल कहते हैं।
सेल का सिंबल देख लो, एक बड़ा लाइन खींची, एक छोटी, बड़े की तरफ प्लस रहता है, छोटे की तरफ माइनस रहता है, इस बात को ध्यान रखना। बैटरी, दो या दो से ज़्यादा सेलों को जोड़ दो बच्चे तो बैटरी कहते हैं उसको। देखो इसमें मैंने कई डंडे खींच रखे हैं, दो सेल, एक दो तीन सेल से मिलके ये बैटरी बनी है, यानी दो या दो से ज़्यादा सेलों को आप जोड़ दोगे तो क्या बन जाएगी, बैटरी बन जाएगी। बैटरी का भी काम सेम ही होता है भाई, इलेक्ट्रिक केमिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिक एनर्जी में चेंज करती है। सेल, अब तो समझ में क्या आया, अगर पूछा जाए सेल क्या होता है, सेल जो इलेक्ट्रिक एनर्जी को, सॉरी केमिकल एनर्जी को, केमिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिक एनर्जी में चेंज करता है, रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में जो बदलता है। बैटरी दो या दो से ज़्यादा सेलों को जोड़ने से बैटरी का निर्माण होता है, इस बात को ध्यान रखना। तो देख सकते हैं आज हमने क्या पढ़ा, एक बार क्विक रिवीजन करते हैं इसका। सबसे पहले हमने चार्ज समझा कि चार्ज दो टाइप्स का होता है, ठीक है, पॉजिटिव नेगेटिव। और यहाँ पे मैंने बताया इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन न्यूट्रॉन, इलेक्ट्रॉन पे माइनस का one point six ten power minus nineteen coulomb negative में रहेगा, प्रोटॉन पे सेम चार्ज पॉजिटिव में रहता है, और न्यूट्रॉन पे कोई चार्ज नहीं है। कुलाम्स लॉ, इसको अच्छे से समझ लेना, हालांकि एग्जाम में ये बहुत नहीं आता है, बहुत ज़्यादा नहीं पूछा जाता है। उसके बाद मैंने बताया मैटर्स, यहाँ पे पदार्थ तीन टाइप्स के, conductor, insulator, semiconductor. Conductor जिसमें करंट फ्लो होगा या जिसमें इलेक्ट्रॉन फ्लो होते हैं, इंसुलेटर जिसमें करंट फ्लो नहीं होगा तो इलेक्ट्रॉन फ्लो नहीं होंगे, सेमीकंडक्टर जो दोनों की तरह काम करता है। एग्जाम्पल याद रखना। विद्युत धारा यानी कि इलेक्ट्रिक करंट की हमने बात की, परिपथ में पर सेकंड प्रवाहित होने वाला आवेश ही क्या कहलाता है, इलेक्ट्रिक करंट कहलाता है, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे। यूनिट एम्पियर, इंस्ट्रूमेंट जिससे नापेंगे, मेजर करेंगे, एमीटर। एक एम्पियर की परिभाषा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। न्यूमेरिकल यहाँ पे हमने किया। मैंने एक चीज़ और बताई कि एक इलेक्ट्रॉन, एक एम्पियर अगर करंट फ्लो हो रहा है तो उसमें नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितने होंगे, six point two five into ten की पावर एटीन, ठीक है। इसको मैंने प्रूव भी करके यहाँ पे आपको दिखाया है, इंपॉर्टेंट है। उसके बाद हमने देखा इलेक्ट्रिक पोटेंशियल, आवेश को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने में किया गया कार्य ही क्या कहलाता है, विद्युत विभव कहलाता है, ठीक है। और इसकी यूनिट क्या हो गई, जूल कुलाम इनवर्स या वोल्ट, और मेजर करने के लिए वोल्ट मीटर का यूज़ करेंगे। उसके बाद लास्ट में हमने समझा difference between cell and battery, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। नेक्स्ट वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उसमें हम लोग ओम्स लॉ के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो भाई वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करो अपने दोस्तों के साथ, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। शेयर करो, लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।